Hello everyone, once again welcome back to my channel. मेरा नाम है डॉक्टर मीनू अरोड़ा। यहाँ पे हर रोज़ हर सुबह मैं आप सभी के लिए एक नया जॉब Notification लाती हूँ। आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगी दो नए जॉब Notification. चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं और आप भी गवर्नमेंट जॉब Notification या फिर Workfromhome या फिर प्राइवेट जॉब्स में इंटरेस्टेड हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे हर रोज़ हर सुबह आपको एक नया Notification मिलेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। आज की जो फर्स्ट जॉब वैकेंसी है वो है हमारी government of Arunachal Pradesh staff selection board C sector Itanagar की तरफ से। यहाँ पे ये जो है ऑफिशियल Notification है, इनका ऑफिशियल Notification का लिंक जो है मैं शेयर कर दूँ डिस्क्रिप्शन में। अगर आप इस जॉब में इंटरेस्टेड हैं तो आप इस जॉब को लिंक जो है डाउनलोड करके जो है अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट आप देख सकते हैं, यहाँ पे वेबसाइट का एड्रेस गिवन है जहाँ पे आपको क्लियरली एप्लीकेशन मिल जाएगी। टोटल वैकेंसीज हैं यहाँ पे 81। ओपनिंग डेट ऑफ एप्लीकेशन जो स्टार्ट हुई थी वो फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर 2021 से स्टार्ट हुई थी, लेकिन क्लोजिंग डेट ऑफ एप्लीकेशन अभी आपके पास टाइम है फिफ्थ ऑफ जनवरी 2022 तक आपको अप्लाई करना है। Date of downloading the admit card है आपका twenty first of January 2022 और टेंटेटिव डेट है आपकी स्टेनोग्राफर की प्रोफिशिएंसी टेस्ट की ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जनवरी 2022 और रिटन एग्जामिनेशन की जो आपकी डेट है for the short listed candidate after the skill test six of February 2022। तो काफ़ी जल्दी आपका सिलेक्शन होने वाला है यहाँ पे। अगर आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं तो most probably in the month of March और in the month of April आपका यहाँ पे रिजल्ट आ जाएगा और यहाँ पे जो है सिलेक्शन हो जाएगा नेक्स्ट सेशन के लिए। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं टोटल वैकेंसीज की। तो टोटल वैकेंसीज हैं आपकी यहाँ पे 81, जिसमें डिफरेंट डिफरेंट ऑफिसेज हैं, डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स हैं, जिसमें अनरिजर्व की भी हैं, पीडब्ल्यूडी की भी हैं। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी सारी ये वैकेंसीज हैं यहाँ पे। यहाँ पे टोटल 81 वैकेंसीज हैं और जो लेवल ऑफ पे आपका 29,200 से लेके 92,300 रुपये तक का पे स्केल है आपका यहाँ पे। अब यहाँ पे ये आपकी ओपनिंग डेट ऑफ एप्लीकेशन लिखी है, क्लोजिंग डेट ऑफ एप्लीकेशन लिखी है। ये आपकी जो है पूरा का पूरा पोस्ट की इन्फॉर्मेशन यहाँ पे गिवन है। आपकी जो एज होनी चाहिए वो 18 टू 32 ईयर्स होनी चाहिए। बाकी अगर आप जो है एज रिलैक्सेशन के लिए अप्लाई करते हैं तो आप जो है इन कैटेगरीज को एक बारी देख सकते हैं, या Notification में क्लियरली गिवन है। नेक्स्ट यहाँ पे जो है आपके पास एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में सिंपली ग्रेजुएशन और द बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए in any discipline from the recognised university. Apply करते हुए आपको अपनी सारी डिटेल्स को अपलोड करना है, Aadhaar card, voter ID, driving licence, कोई भी आपके पास एक डॉक्यूमेंट होना चाहिए आपकी आइडेंटिटी प्रूफ के लिए। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं एग्जामिनेशन फ़ी की। एग्जामिनेशन फ़ी जो है अनरिजर्व कैंडिडेट्स के लिए 200 है और A P S S T candidates के लिए 150 है। यहाँ पे जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, you must be a citizen of India. तो आप देख सकते हैं स्टेनोग्राफर की प्रोफिशिएंसी टेस्ट में यहाँ पे लिखा है it will be conducted for 5 minutes at the rate of 80 words per minute.
तो ये Notification आपको मिल जाएगा, आप क्लियरली जो है देख सकते हैं। उसके बाद आपका जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन टेस्ट होने वाला है उसके उसमें इंग्लिश है, बेसिक कंप्यूटर नॉलेज है और जनरल नॉलेज का पार्ट आपका इसमें आने वाला है। चलिए प्रोसीड करते हैं आज की नंबर सेकंड जॉब की तरफ। अगर आप इस जॉब में इंटरेस्टेड हैं तो Notification जो है आप डाउनलोड कर सकते हैं लिंक और आप अप्लाई कर सकते हैं इस पोस्ट के लिए। आज की जो सेकंड पोस्ट है वो है हमारी ONGC की तरफ से। यहाँ पे रिक्रूटमेंट है आपका HR एग्जीक्यूटिव के लिए और पब्लिक रिलेशन ऑफिसर्स के लिए। यहाँ पे अगर आपने UGC NET जून 2020 में क्वालिफाई किया है तभी आप इस जॉब को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे HR एग्जीक्यूटिव के लिए मांगा गया है MBA with specialization in personnel management oblique HRD oblique HRM with minimum 60% marks आपके होने चाहिए। अगर आप इसमें से किसी भी स्ट्रीम में, इवन इन लेबर वेलफेयर, अगर आपने इसमें किसी भी स्ट्रीम में MBA किया है विद मिनिमम 60% मार्क्स और आपका UGC NET जो है क्वालिफाई किया है आपने 2020 में, जून 2020 में, तो आप अप्लाई कर सकते हैं इस पोस्ट के लिए। नेक्स्ट है public relation officer. Public relation officer के लिए आपने पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री या मिनिमम टू इयर्स का डिप्लोमा किया हो पब्लिक रिलेशंस में या मास कॉम में या जर्नलिज्म में, तो आप अप्लाई कर सकते हैं इस पोस्ट के लिए। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है यहाँ पे 21। सो इसके बाद हम बात कर लेते हैं यहाँ पे कैटेगरी वाइज यहाँ पे एज का जो है इंफॉर्मेशन दी गई है। मैक्सिमम एज अनरिजर्व के लिए 30 है, OBC के लिए 33 है, SC ST के लिए 35 है एंड PWD के लिए आपकी है 40 इयर्स ऑफ एज। सो अगर आप इस जॉब में इंटरेस्टेड हैं तो आप इस जॉब की डिटेल्स जो हैं जाके देख सकते हैं। यहाँ पे जो पैरामीटर्स दिए गए हैं टोटल आपका 100 का पैरामीटर है, जिसमें वेटेज दी गई है 60 मैक्सिमम मार्क्स की जून के 2020 नेट के स्कोर की। क्वालिफिकेशन के बेसिस पे 25 मार्क्स हैं और 15 जो है आपके इंटरव्यू के बेसिस पे मार्क्स हैं। और स्टार्ट डेट है इस ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की फिफ्टींथ ऑफ ट्वेल्व 2021 से फोर्थ ऑफ जनवरी 2022 तक आप अप्लाई कर सकते हैं इस पोस्ट के लिए। यहाँ पे जो चार्जेस हैं, अगर आप जर्नल EWS या OBC से बिलोंग करते हैं तो आपको थ्री हंड्रेड रुपीज़ चार्जेस देने हैं। SC ST और PWBD के लिए आपकी यहाँ पे कोई भी चार्जेस नहीं है। और अगर आप इस ऑफिशियल Notification को डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड करके जो है अप्लाई कर सकते हैं। सो गाइस होप सो आज का वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा होगा। अगर आप आगे भी ऐसे ही बहुत सारे वीडियोस देखना चाहते हैं, मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे रेगुलरली आपको एक नई पोस्ट Notification मिलेगा और यहाँ पे आपके साथ जो डिटेल डिस्कस की जाएगी वो along with the official notification, real notification के साथ मैं डिस्कस करूँगी, हंड्रेड परसेंट जेन्युइन इन्फॉर्मेशन के साथ। चलिए कल फिर मिलती हूँ आपके साथ एक और नए जॉब Notification के साथ। Bye bye, stay in touch and wish you guys a very good luck.